Welcome to study go ZEENAT. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Article 15 and Article 16 of Indian Constitution cases के साथ। आपको अगर Indian Constitution की सारी वीडियो चाहिए तो सारी वीडियो एक Playlist में मिलेंगी, उस Playlist के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो एक बार आप डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कर लेना। इसके अलावा Indian Constitution का पीडीएफ नोट अवेलेबल है, जिस पीडीएफ से मैं आपको पढ़ा रही हूँ ना, यही वाला पीडीएफ। इस पीडीएफ में ना सारे लैंडमार्क cases, रिसेंट cases और जो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं जो आपके प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं वो सारे कवर हैं, और प्री से लेकर मेंस तक का सब कुछ इस पीडीएफ में आपको मिल जाएगा। इसके साथ साथ आपको ना एक एमसीक्यू फाइल भी दी जाएगी जिससे ना आप पूरा Indian Constitution इजीली रिवाइज कर पाए, आप असेस कर पाए कि आपको कितना समझ में आया। तो अगर आपको इस पीडीएफ को परचेस करना है, इस पीडीएफ के बारे में फर्दर डिटेल आपने लेनी है कि इस पीडीएफ में क्या-क्या चीज़ें हैं, इसका इंडेक्स वगैरह, तो आप मुझे मेल कीजिए मेरे ईमेल एड्रेस पर, या फिर आप मुझे मेरी टेलीग्राम आईडी पर जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है वहाँ पर मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जो आपका Article 14 है ये बिल्कुल ब्रॉड सेंस में बात करता है इक्वालिटी की। वहीं जो बाकी आर्टिकल हैं Article 15, 16, 17, 18, ये बात करते हैं इक्वालिटी का जो राइट है उसकी स्पेसिफिक एप्लीकेशन की, यानी कि जो जनरल प्रिंसिपल दिया गया इक्वालिटी का Article 14 में, उसी को आगे एक्सटेंड करते हैं स्पेसिफिक सेंस में ये आर्टिकल्स। Article 15 में जो आखिरी क्लोज है वो है छठा क्लोज, और इसी तरह से Article 16 में भी आखिरी क्लोज है छठा क्लोज। तो दोनों ही आर्टिकल में जो छठा क्लोज है वो ऐड किया गया था 103rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करें Article 15 के पहले क्लोज की, Article 15 का पहला क्लोज ये कहता है कि जो स्टेट है वो सिर्फ इन आधारों पर, यानी कि religion, race, caste, sex, place of birth, या फिर इनमें से किसी भी आधार पर क्या नहीं करेगी, किसी सिटीजन के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगी। डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगी मतलब एडवर्स डिस्टिंक्शन नहीं करेगी, एक सिटीजन को दूसरे सिटीजन से अनफेवरेबली डिस्टिंग्विश नहीं करेगी। तो जैसा कि यहाँ पर वर्ड यूज हुआ है ओनली, जिसका मतलब ये है कि सिर्फ और सिर्फ इन्हीं आधारों पर डिस्क्रिमिनेशन जो किया जाता है वो प्रोहिबिटेड है Article 15 के क्लोज 1 में। लेकिन अगर इनके अलावा किसी और ही आधार पर डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है तो वो Article 15 के क्लोज 1 में प्रोहिबिटेड नहीं है। और यहाँ पर आपने ये चीज़ ध्यान रखनी है कि Article 15 के क्लोज 1 में सिर्फ और सिर्फ स्टेट को रोका गया है डिस्क्रिमिनेशन करने से इन आधारों पर, लेकिन वहीं जो आपका अगला क्लोज है Article 15 का क्लोज 2, यहाँ पर स्टेट के साथ साथ प्राइवेट इंडिविजुअल को भी रोका गया है डिस्क्रिमिनेशन करने से। तो यहाँ पर कहा क्या गया है, कहा यह गया है कि किसी भी सिटीजन को किसी डिसेबिलिटी, लायबिलिटी, रिस्ट्रिक्शन या कंडीशन के अधीन नहीं रखा जाएगा। ये जो आधार बताए गए हैं सिर्फ और सिर्फ इन आधारों पर या फिर इनमें से किसी भी आधार पर। किस संबंध में?
इस संबंध में कि कोई शॉप है, पब्लिक रिजॉर्ट है, होटल्स हैं, प्लेस ऑफ पब्लिक एंटरटेनमेंट है, उसको वो ताकि एक्सेस ना कर सके, या फिर कोई कंडीशन लगा रहे हैं, जैसे कि कोई मुस्लिम है तो उसको बोल रहे हैं कि ये जो होटल है इसके अंदर आप तभी एंटर हो सकते हैं जब आप हिंदू बन जाएं, या फिर कोई हिंदू है उसके ऊपर कंडीशन लगा रहे हैं कि आप तभी एंटर हो सकते हैं जब आप मुस्लिम बन जाएं, अदरवाइज आपको हम एंटर नहीं होने देंगे क्योंकि आप मुस्लिम हैं या फिर हिंदू हैं। तो इस तरह का डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जा सकता है। और इसी तरह से जो भी वेल्स होते हैं, टैंक्स होते हैं, बाथिंग गार्ड्स होते हैं, रोड्स हैं, प्लेसेस ऑफ पब्लिक रिजोर्ट जो कि होलली या partially out of the state fund maintain की जा रही है, जो कि डेडिकेटेड है for the general public use, तो उसका यूज करने से ये जो आधार बताए गए हैं इन आधारों पर किसी भी सिटीजन को रोका नहीं जा सकता है, डिसेबल नहीं किया जा सकता है, या लायबिलिटी के अधीन नहीं किया जा सकता है, रिस्ट्रिक्ट नहीं किया जा सकता है, या उसके ऊपर कोई कंडीशन नहीं लगाई जा सकती इन आधारों पर। तो इतनी सी बात कही गई है क्लोज टू में। Article 15 का क्लोज थ्री बहुत पूछा जाता है। ये पूछा जाता है कि कौन से क्लोज में स्टेट को एम्पावर किया गया है कि जो स्टेट है वो महिलाओं के लिए और चिल्ड्रन के लिए क्या कर सकती है, स्पेशल प्रोविजन बना सकती है। तो ये एम्पावरमेंट दिया गया है स्टेट को Article 15 के क्लोज थ्री में। कहा गया है कि Article 15 में जो भी बातें हमने पढ़ी वो प्रिवेंट नहीं करेंगी स्टेट को विमेन और चिल्ड्रन के लिए स्पेशल प्रोविजन बनाने से, और इसीलिए जो स्टेट है उसने कई प्रोविजन बनाए हैं विमेन एम्पावरमेंट के लिए, चिल्ड्रन के लिए, जैसे कि विमेंस को लोकल बॉडीज में सीट में रिजर्वेशन मिलता है, विमेंस वर्कर को अंडर Article 42 मैटरनिटी रिलीफ्स मिलती हैं, इसके अलावा विमेंस के लिए कॉलेजेस में सीट्स वगैरह रिजर्व की जाती हैं। तो इस तरह से भी पूछ लिया जाता है कि किसके लिए स्पेशल प्रोविजन बना सकती है स्टेट अंडर Article 15 क्लोज थ्री। तो ध्यान रखना विमेन एंड चिल्ड्रन के लिए। Article 15 का जो चौथा क्लोज है वो ये कहता है कि अगर जो स्टेट है वो क्या कर रही है, socially and educationally backward classes के लिए, यानी कि जो ओबीसीज वगैरह होते हैं उनके एडवांसमेंट के लिए, या फिर एससीज एंड एसटीज इनके एडवांसमेंट के लिए अगर स्टेट स्पेशल प्रोविजन बना रही है तो स्पेशल प्रोविजन बनाने से स्टेट को Article 15 में जो भी बातें लिखी हैं या फिर Article 29 के क्लोज टू में जो भी बातें लिखी हैं वो रोकेगी नहीं। यानी कि कहने का मतलब ये है कि जो स्टेट है उसको Article 15 के क्लोज फोर में एम्पावर किया गया है कि स्टेट क्या कर सकती है, state socially and educationally backward classes के एडवांसमेंट के लिए या फिर एससीज एंड एसटीज के एडवांसमेंट के लिए स्पेशल प्रोविजन बना सकती है। ये जो क्लोज है ये इनेबलिंग नेचर का है, ये स्टेट के ऊपर ये चीज मैंडेटरी नहीं कर रहा है कि उसको बनाना ही बनाना है। ऑल राइट, यानी कि स्टेट S C B Cs, S Cs and S Ts, इनके एडवांसमेंट के लिए स्पेशल प्रोविजन यहाँ पर बना सकती है। तो ये जो आपका क्लोज 4 है इसको Article 15 में ऐड किया गया था फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1951 के द्वारा, और ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया था state of Madras versus Champakam Dorairajan के केस में जो डिसीजन दिया गया था उसके परिणाम स्वरूप। तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है, पूछा जाता है प्रीलिम्स में। तो बेसिकली इस केस में ये हुआ था कि जो मद्रास गवर्नमेंट है उसने एक गवर्नमेंट ऑर्डर पास किया था 1927 में, जिसके तहत स्टेट मेडिकल इंजीनियरिंग कॉलेजेस में सीट का रिजर्वेशन किया गया था डिफरेंट कम्युनिटीज़ के बीच में on the basis of religion, race, caste, और इस चीज़ को सुप्रीम कोर्ट ने वॉइड डिक्लेयर किया क्योंकि यहाँ पर जो क्लासिफिकेशन किया जा रहा था स्टूडेंट का वो किया जा रहा था on the basis of caste and religion. तो इस केस में ध्यान बस ये रखना है कि इस केस के परिणाम स्वरूप ही फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया था जिसके द्वारा क्लोज 4 ऐड किया गया था Article 15 में। इसके बाद आता है Balaji versus state of Mysore का केस। इस केस में होता यह है कि मेडिकल एंड इंजीनियरिंग कॉलेजेस में जो रिजर्वेशन दिया गया था, जैसे कि वो 68% को एक्सीड कर रहा था, तो इस चीज़ को ना चैलेंज किया गया था इस केस में। इसीलिए इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने S C B Cs, S E B Cs, S Cs and S Ts के लिए ये जो 68% का रिजर्वेशन किया गया था state engineering and medical colleges में, इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया। और इसके अलावा ये बात हेल्ड की कि ये जो एस सी बी सीज होते हैं इनका ना सब क्लासिफिकेशन नहीं किया जा सकता है backward classes and more backward classes में। और साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो किसी पर्सन की कास्ट होती है वो सोल क्राइटेरिया नहीं हो सकती है ये डिटरमिन करने के लिए कि कोई पर्टिकुलर क्लास जो है वो बैकवर्ड क्लास है या बैकवर्ड क्लास नहीं है, बल्कि पॉवर्टी, ऑक्यूपेशन, ये चीज़ें हो सकती हैं सोल क्राइटेरिया। ये ऐसे रेलेवेंट फैक्टर्स हैं जिनको कंसीडर किया जा सकता है ये चीज़ डिटरमिन करने के लिए कि कोई पर्टिकुलर क्लास बैकवर्ड है या बैकवर्ड नहीं है। लेकिन अगर ऐसा है कि कोई एंटायर कास्ट ऐसी है जो सोशली एंड एजुकेशनली बैकवर्ड है, तो उसको तब क्या किया जा सकता है, बैकवर्ड क्लासेस की लिस्ट में इंक्लूड किया जा सकता है। तो ये बातें कही गई Balaji versus state of Mysore के केस में। फिर इसके बाद इंदिरा साहनी का जो केस आता है जिसको जाना जाता है मंडल कमीशन केस के नाम से, इस केस में बालाजी के केस में जो निर्णय दिया गया था उसको ओवररूल किया जाता है। और ये बात हेल्ड होती है कि पहली चीज़ तो ये कि जो सब क्लासिफिकेशन है backward classes and more backward classes का वो हो सकता है, ऑल राइट, ये बात हेल्ड होती है। दूसरी चीज़ ये बात हेल्ड होती है कि जो भी रिजर्वेशन दिया जाता है वो 50% से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। ओबीसीज को 27% तक का रिजर्वेशन दिया जा सकता है और 27% तक का रिजर्वेशन ही वैलिड होगा, इससे ज़्यादा का वैलिड नहीं होगा। इसके अलावा इस केस में एक नया कॉन्सेप्ट लाया गया जो कि था क्रीमी लेयर वाला कॉन्सेप्ट, जिसके तहत ये चीज़ की गई जो भी क्रीमी लेयर कैंडिडेट होते हैं, यानी कि ओबीसी कैटेगरी के जो भी वेल प्लेस मेंबर होते हैं, उनको रिजर्वेशन का फायदा नहीं दिया जाएगा। तो अगर आपसे पूछ लें कि किस केस में क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया गया, या फिर किस केस में ओबीसीज के लिए 27% का जो रिजर्वेशन है उसको वैलिड माना गया, या फिर किस केस में ये बात हेल्ड हुई कि जो रिजर्वेशन की लिमिट है वो मैक्सिमम 50% होनी चाहिए, 50% से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए, या फिर अगर आपसे ये पूछ लें कि जो सब क्लासिफिकेशन किया जाता है backward classes and more backward classes में वो वैलिड है, ये किस केस में कहा गया था, या फिर किस केस को मंडल कमीशन केस के नाम से जाना जाता है, तो ये ध्यान रखिएगा कि इन सभी क्वेश्चन का आंसर है Indira Sawhney versus Union of India 1992 वाला केस। और साथ इस केस में कहा गया था कि जो प्रमोशन होता है उसमें ना रिजर्वेशन नहीं होगा। ऑल राइट, इस पॉइंट को हम Article 16 में डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगला केस है वालसम्मा पोल वर्सेस कोचिन यूनिवर्सिटी 1996। इसमें ये चीज़ कही गई कि मान लो अगर मैं बिलोंग करती हूँ नॉन रिजर्व क्लास से, यानी कि मेरा जन्म हुआ है ऐसी फैमिली में जिनको रिजर्वेशन नहीं मिलता है, तो अगर वो फैमिली जिनको रिजर्वेशन मिलता है वो मुझे क्या कर लेते हैं, एडॉप्ट कर लेते हैं, या फिर उस फैमिली के मेंबर से मैं शादी कर लेती हूँ, या फिर वो जो फैमिली है अगर वो ओबीसी कैटेगरी की है या एससी है या फिर एसटी है, और मैं भी क्या कर लेती हूँ अपनी कैटेगरी को उस कैटेगरी में कन्वर्ट कर लेती हूँ कि मैं भी अब से ओबीसी हूँ। तो इनमें से किसी भी तरह से अगर क्या किया जाता है, मुझे उस फैमिली से जिनको रिजर्वेशन नहीं मिलता है ऐसी फैमिली में ट्रांसप्लांट किया जाता है जिनको रिजर्वेशन मिलता है, तो तब मैं रिजर्वेशन के लिए एलिजिबल नहीं हो जाऊंगी। जो बेनिफिट दिया जाता है रिजर्वेशन का अंडर Article 15 क्लोज 4 या फिर अंडर Article 16 क्लोज 4, उसके लिए मैं एलिजिबल नहीं हो जाऊंगी। क्योंकि अगर आपको रिजर्वेशन का बेनिफिट लेना है तो उस फैमिली में ना आपको पैदा होना पड़ेगा जो बिलोंग करती है रिजर्व क्लास से। सिमिलरली मैं उत्तराखंड की हूँ, ऑल राइट, जो मेरा मूल निवास प्रमाण पत्र है वो उत्तराखंड का है, तो जो महिलाओं को उत्तराखंड में बेनिफिट मिलता है रिजर्वेशन का वो मुझे मिलेगा। लेकिन अगर मैं चाहूँ कि मुझे राजस्थान का मिल जाए बेनिफिट, राजस्थान की जो महिलाओं को दिया जाता है बेनिफिट रिजर्वेशन का वो मुझे मिल जाए और इसलिए मैं राजस्थान में जाके रहने लगती हूँ, तो ऐसा करने से मुझे वो बेनिफिट नहीं मिलेगा रिजर्वेशन का जो राजस्थान की महिलाओं को दिया जाता है। तो ये कॉन्सेप्ट आपने ध्यान रखना है और ये बातें कही गई थी वालसम्मा पोल वर्सेस कोचिन यूनिवर्सिटी के केस में।
अब यहाँ पर अगली इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे सामने आती है ये कि जो एस सी बी सीज होते हैं वो क्या होते हैं, socially and educational backward classes जो हैं इनमें कौन लोग आते हैं। देखो S C and S T आपको क्लियर है, लेकिन ये चीज़ आपको क्लियर नहीं होगी कि एस सी बी सीज में कौन आते हैं। तो जनरली एस सी बी सीज में रखा गया है ओ बी सीज को, और इस कंटेक्स्ट में आपका एक केस आया था नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी यानी कि NALSA versus union of India 2014 का। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने सेंटर को डायरेक्ट किया था कि जो सेंटर है वो ट्रांसजेंडर को भी क्या करेगी, ट्रीट करेगी कैसे, ऐसे जैसे कि वो एस सी बी सीज हैं। सोशली एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस का दर्जा देने के लिए कहा गया ट्रांसजेंडर को भी, ताकि जो ट्रांसजेंडर हैं उनको वो रिजर्वेशन का बेनिफिट दिया जा सके एजुकेशन एंड एम्प्लॉयमेंट में, जो कि दिया जाता है ओ बी सीज को। अब यहाँ पर रिसेंटली एस सी बी सीज के कंटेक्स्ट में कुछ चीज़ें होती हैं जो कि जुडिशरी के लिए इंपॉर्टेंट है। चीज़ ये होती है कि जो एस सी बी सीज हैं उनको डिटरमिन करने की जो अथॉरिटी है वो by the 102nd constitutional amendment act सिर्फ और सिर्फ सेंटर एंड प्रेसिडेंट को दे दी जाती है कि जो सिर्फ और सिर्फ सेंटर है वही क्या कर सकती है, एस सी बी सीज यानी कि एस सी बी सीज की लिस्ट प्रिपेयर कर सकती है, और जो स्टेट हैं वो ऐसा नहीं कर सकती हैं। और इसीलिए फिर आता है एक case Jayashree Laxman Rao Patil versus union of India 2021, जिसको मराठा कोटा केस के नाम से भी जाना जाता है। इस केस में सुप्रीम कोर्ट स्ट्रक डाउन करती है Maharashtra socially and educationally backward classes act 2018 को, जिसके तहत मराठा कम्युनिटी को क्या किया गया था, रिजर्वेशन ग्रांट किया गया था। और ये बात हेल्ड करती है कि 102nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट स्टेट को अथॉरिटी नहीं देता है स्टेट के लिए एस सी बी सीज की लिस्ट बनाने की, बल्कि ये जो अथॉरिटी है वो सिर्फ और सिर्फ सेंटर एंड प्रेसिडेंट के पास है। तो ये जो लूप होल क्रिएट किया था 102nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट ने, इसको क्लियर करने के लिए, इसको क्लैरिफाई करने के लिए 105th कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट लाया जाता है, ताकि जो स्टेट एंड यूनियन टेरिटरीज हैं उनकी पावर को रिस्टोर किया जा सके। किस पावर को? अपनी खुद की एस सी बी सी की लिस्ट बनाने की जो पावर है उस पावर को। और इसीलिए इस अमेंडमेंट के द्वारा स्पेसिफिकली अमेंड किया जाता है आर्टिकल 342 ए को, जो ये स्टेट करता है कि जो प्रेसिडेंट है वो सिर्फ और सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के पर्पस के लिए ही क्या कर सकता है, सोशली एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस की लिस्ट प्रिपेयर कर सकता है। और आर्टिकल 342 ए में सबसेक्शन 3 ऐड किया जाता है, जो कि ये स्टिपुलेट करता है कि जो स्टेट एंड यूनियन टेरिटरीज हैं वो अपने पर्पसेस के लिए क्या कर सकती हैं, एस सी बी सीज की लिस्ट बना सकती हैं। फिर इसके बाद हमारे सामने एक चीज़ निकल कर आती है, निकल कर ये आती है चीज़ कि 105th कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के आने से पहले ही जो तमिलनाडु स्टेट है उसने क्या किया था, वेनियार कम्युनिटी का एस सी बी सीज में सब क्लासिफिकेशन किया था और वनियार कम्युनिटी को रिजर्वेशन प्रोवाइड किया था। तो ये चीज़ जैसे कि 105th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के आने से पहले की गई थी, तब 102nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट प्रिवेल कर रहा था, जिसके तहत तमिलनाडु गवर्नमेंट को इस तरह का एक्ट इंट्रोड्यूस करने की पावर नहीं थी, जिसके तहत वो किसी कम्युनिटी को एस सी बी सीज की लिस्ट में शामिल कर सके। तो इसीलिए इस चीज़ को चैलेंज किया जाता है पट्टाकली मक्खल कच्ची वर्सेस माइले रुपेरुमल 2022 के केस में, जिसको वेनियार कोटा केस के नाम से भी जाना जाता है। और फिर इस केस में जो तमिलनाडु गवर्नमेंट है वो ये प्ली लेती है कि जो 105th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया था ये ना रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट रखता है, यानी कि ये उन लॉज के ऊपर भी अप्लाई होगा जो कि पास हो चुके हैं 105th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के आने से पहले, क्योंकि ये तो 102nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को ही क्लैरिफाई कर रहा है। तो फिर इसीलिए सुप्रीम कोर्ट इस केस में बात हेल्ड करती है कि ऐसा कुछ नहीं है, जब तक कि किसी एक्ट में एक्सप्लिसिटली ये चीज़ ना लिखी हो कि उसका इफेक्ट रेट्रोस्पेक्टिवली होगा, तब तक वो रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट नहीं रखेगा। तो इसका मतलब ये है कि 105th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट जो है वो रेट्रोस्पेक्टिवली अप्लाई नहीं होगा। तो बस इतनी चीज़ आपने यहाँ पर ध्यान रखनी है। Article 15 का अगला क्लोज है क्लोज 5। तो बेसिकली इस क्लोज को ना 93rd कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा Article 15 में इंसर्ट किया गया था। एक्चुअल में हुआ ये था कि सुप्रीम कोर्ट के समक्ष एक केस आया था PA Inamdar versus state of Maharashtra 2005 का। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने ना साफ-साफ ये चीज़ डिक्लेयर कर दी थी कि जो स्टेट है वो अपनी रिजर्वेशन पॉलिसीज़ को ना प्राइवेट अनएडेड कॉलेजेस के ऊपर इम्पोज नहीं कर सकता है। अब यहाँ पर पार्लियामेंट को आ जाता है गुस्सा। पार्लियामेंट कहती है अच्छा जी ये बात है तो हम भी चुप नहीं बैठेंगे, हम इंट्रोड्यूस करेंगे 93rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, जिसके जरिए हम Article 15 में डालेंगे पांचवा क्लोज, ताकि जो स्टेट है वो S C B Cs, S Cs, S Ts इनके एडवांसमेंट के लिए, इनके एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में एडमिशन के संबंध में स्पेशल प्रोविजन बना सके। और यहाँ पर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में इंक्लूड कर दिया गया प्राइवेट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को भी, वेदर दे आर एडेड और unaided by the state. But यहाँ पर माइनॉरिटी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जिनकी बात की गई है Article 30 के क्लोज 1 में, उनको इंक्लूड नहीं किया गया।
और इस चीज़ को अच्छे से इम्प्लीमेंट करने के लिए पार्लियामेंट क्या करती है, एक एक्ट पास करती है जो कि है central educational institution reservation in admission act 2006। तो अब जो प्राइवेट अनएडेड इंस्टीट्यूशंस हैं उनका हो जाता है दिमाग खराब, वो पहुंच जाता है सुप्रीम कोर्ट में। फिर हमारे सामने आता है एक important case, Ashok Kumar Thakur versus union of India 2008। इस केस में जो सुप्रीम कोर्ट है वो 93rd constitutional amendment act and parliament ने जो एक्ट पास किया था central education institution reservation in admission act 2006, इन दोनों की वैलिडिटी को अपहेल्ड कर देती है। इस क्लोज से रिलेटेड अदर इंपॉर्टेंट cases हैं TM Pai foundation versus state of Karnataka, जो बेसिकली माइनॉरिटी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड एक लैंडमार्क केस है। और इसके अलावा एक और केस है जो कि है Islamic academy versus state of Karnataka. तो ये cases आपके Article 15 के क्लोज 5 से रिलेटेड इंपॉर्टेंट केस है, ध्यान रखना है आपने। फिर आता है Article 15 का छठा क्लोज, जिसको 103rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा Article 15 में इंसर्ट किया गया था, ताकि जो EWS हैं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस हैं इंडिया के, उनके एडवांसमेंट के लिए भी जो स्टेट है वो स्पेशल प्रोविजन बना सके और साथ ही इस तरह के स्पेशल प्रोविजन बना सके जो संबंधित है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में एडमिशन से, और उन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में इंक्लूड होते हैं private educational institutions whether aided और unaided by the state, but उनमें इंक्लूड नहीं होते हैं माइनॉरिटी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जिनकी बात की गई है Article 30 के क्लोज 1 में। और यहाँ पर EWS को जो रिजर्वेशन दिया जाता है वो 10% से ज़्यादा नहीं होगा। तो बेसिकली जो EWS है वो वो लोग हैं जिनकी बात क्लोज 4 एंड क्लोज 5 में नहीं की गई है, इसीलिए उनके लिए अलग ही क्लोज लाया गया है क्लोज 6। और ये चीज़ टाइम टू टाइम जो स्टेट है वो नोटिफाई करेगी on the basis of family income and other indicators of economic disadvantage कि कौन इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से बिलोंग करता है। यहाँ पर आपने ध्यान रखना है कि रिसेंटली 2022 में ही, नवंबर 2022 में, अभी अभी की बात है ये, सुप्रीम कोर्ट ने जनहित अभियान वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया 2022 के केस में 103rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट की वैलिडिटी को अपहेल्ड किया था। तो यहां पर आपका Article 15 होता है कंप्लीट। अगला आर्टिकल है Article 16। आपने पढ़ा होगा प्रेम्बल में इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी, तो यहाँ पर Article 16 में बेसिकली उसी चीज़ को इंक्लूड किया गया है। यहाँ पर Article 16 में पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में इक्वल अपॉर्चुनिटी का आपको फंडामेंटल राइट मिलता है। सबसे पहले क्लोज में सिंपली ये कहा गया है कि जो भी स्टेट के तहत ऑफिस से संबंधित अपॉइंटमेंट होते हैं, एम्प्लॉयमेंट वगैरह होते हैं, यानी कि जो पब्लिक एम्प्लॉयमेंट होते हैं या फिर पब्लिक ऑफिस के संबंध में जो अपॉइंटमेंट होते हैं, वहां पर सभी सिटीजन को इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाएगी। उनके साथ एज पर क्लोज 2 यहाँ पर जो ग्राउंड मेंशन है इन आधारों पर या फिर इनमें से किसी भी आधार पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा और ना ही इन आधारों पर या फिर इनमें से किसी भी आधार पर किसी भी सिटीजन को ऐसे एम्प्लॉयमेंट या ऑफिस के लिए इनएलिजिबल माना जाएगा। ऑलराइट, तो यहाँ पर टोटल सात ग्राउंड है, religion, race, caste, sex, descent, place of birth, residence. तो ये सातों ग्राउंड आपने ध्यान रखने हैं। यहाँ पर पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में सिर्फ इन्हीं आधारों पर किया गया डिस्क्रिमिनेशन प्रोहिबिटेड है, लेकिन अगर किसी और आधार पर डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में तो वो डिस्क्रिमिनेशन प्रोहिबिटेड नहीं है। वहीं इसके अलावा अगर इनमें से किसी एक आधार के साथ साथ किसी और रीजनेबल फैक्टर को कंसीडर करके डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है तो वो भी यहाँ पर प्रोहिबिटेड नहीं है। यहाँ पर आपका एक लैंडमार्क केस आता है C B Muthamma versus Union of India 1979 का। इस केस में होता यह है कि जो सीबी मुथम्मा थी वो टॉप करती हैं यूपीएससी में, जहाँ पर उन्होंने अप्लाई किया होता है आईएफएस के लिए, और ज्वाइनिंग लेने से पहले उनसे एक अंडरटेकिंग साइन करवाया जाता है। उस अंडरटेकिंग में लिखा होता है कि अगर कल के दिन अगर वो शादी वगैरह करती हैं तो उनको क्या करना पड़ेगा, अपनी जॉब से रिजाइन करना पड़ेगा। तो इस केस में इस कंडीशन को माना गया अनकॉन्स्टिट्यूशनल, क्योंकि ये on the basis of sex क्या कर रही है, डिस्क्रिमिनेशन कर रही है, और ये Article 16 की वायलेटिव है। अब यहाँ पर अगला केस आता है all India versus Narges Mirza 1981 का। इस केस में होता यह है कि जो एयर होस्टेस थी उनके ऊपर एक रेगुलेशन के थ्रू ये कंडीशन लगाई गई थी कि अगर यहाँ पर जो तीन सर्कमस्टांसेस बताए गए हैं उनमें वो फॉल होती हैं तो उनको अपनी सर्विस से क्या कर दिया जाएगा, रिटायर कर दिया जाएगा। यानी कि अगर वो 35 साल की हो जाती है या फिर वो शादी कर लेती है या फिर वो पहली बार प्रेग्नेंट होती है, तो इनमें से कोई भी सिचुएशन अगर पहले पड़ती है तो उस सिचुएशन के आधार पर जो एयर होस्टेस है ना उसको उसकी सर्विस से बर्खास्त कर दिया जाएगा। तो इस केस में जो कोर्ट है वो इस रेगुलेशन को स्ट्रक डाउन करती है और कोर्ट ये बात हेल्ड करती है कि ये रेगुलेशन आर्बिट्ररी है और ये डिस्क्रिमिनेशन कर रहा है on the basis of sex, जो कि Article 15 के क्लोज 1 एंड Article 16 के क्लोज 2 में प्रोहिबिटेड है। Article 16 का जो क्लोज 3 है वो इतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, ये जस्ट रेजिडेंशियल प्रेफरेंस के बारे में बात करता है। यहाँ पर जस्ट ये कहा गया है कि जो पार्लियामेंट है वो क्या कर सकती है, प्रिस्क्राइब कर सकती है ये चीज़ कि अगर आपको किसी स्टेट में, यूनियन टेरिटरी में, लोकल अथॉरिटी या अदर अथॉरिटी में क्या चाहिए, एम्प्लॉयमेंट चाहिए या अपॉइंटमेंट चाहिए, तो उस चीज़ के लिए कंडीशन है कि उस एरिया के आप क्या होने चाहिए, रेजिडेंस होने चाहिए। तो रेजिडेंस को प्रेफरेंस देने के लिए यहाँ पर पार्लियामेंट को एम्पावर किया गया है कि वो ऐसा इन संबंध में लॉ बना सकती है जहाँ पर रेजिडेंस को क्या दी गई है, प्रेफरेंस दी गई है। Article 16 का जो क्लोज 4 है ये कहता है कि हमने Article 16 में जो भी बातें पढ़ी वो यहाँ पर स्टेट को नहीं रोकेंगी। किस चीज़ से नहीं रोकेंगी? अगर स्टेट क्या कर रही है, बैकवर्ड क्लास जो है In the opinion of state ऐसी बैकवर्ड क्लास जिसको स्टेट की सर्विसेज में एडिक्वेटली रिप्रेजेंट नहीं किया गया है, तो ऐसी बैकवर्ड क्लास के लिए अगर स्टेट क्या कर रही है, पोस्ट और अपॉइंटमेंट वगैरह में रिजर्वेशन के प्रोविजन बना रही है, उनको रिजर्वेशन दे रही है, तो इस चीज़ से Article 16 में हमने जो भी बातें पढ़ी वो स्टेट को नहीं रोकेंगी। तो बेसिकली यहाँ पर जैसे कि पोस्ट वगैरह निकलती हैं उनमें रिजर्वेशन होता है ओबीसी के लिए, एससी के लिए, एसटी के लिए, पीडब्ल्यूडी के लिए, तो वो यहाँ पर Article 16 के क्लोज 4 के तहत ही किया जाता है। यहाँ पर उन बैकवर्ड क्लासेस के लिए रिजर्वेशन किया जाता है जिनका in the service of state adequate representation नहीं है। अब यहाँ पर ये सिचुएशन होने लगी कि रिजर्वेशन देने जैसे लग रहे हैं हम वैकेंसीज में, तो ऐसा होता था कि कुछ रिजर्व क्लास के लिए जो रिजर्वेशन रखा गया था उस क्लास के लोग अगर वैकेंसी को फिलअप नहीं कर रहे थे जिस ईयर में मतलब वैकेंसी आई और रिजर्वेशन दिया गया, तो फिर अब यहाँ पर उन रिजर्व क्लास की वैकेंसीज को नेक्स्ट ईयर फिर से फिलअप करने के लिए लाया जाता है कैरी फॉरवर्ड रूल, जिसके तहत ये व्यवस्था की जाती है कि जो रिजर्व सीट्स थी जिस साल वैकेंसी निकली थी उस साल अगर मान लो वो नहीं भर पाई हैं तो उनको अगले साल निकली हुई वैकेंसी में जो रिजर्व सीट हैं उनमें ऐड कर दिया जाता था, और इस वजह से जो रिजर्वेशन था वैकेंसी में वो 50% से ज़्यादा होने लग गया। और इसीलिए Devadasan versus Union of India 1964 के केस में कैरी फॉरवर्ड रूल को कर दिया गया अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर। इसलिए ये जो केस है आपका ये कैरी फॉरवर्ड रूल के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन बाद में अखिल भारतीय शोषित कर्मचारी संघ वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया 1981, इस केस में कैरी फॉरवर्ड रूल जो है इसको कोर्ट वापस अपहेल्ड कर देती है। सब्सिक्वेंटली हमारे सामने आता है Indira Sawhney versus Union of India 1992 का केस, जिसमें मंडल कमीशन की जो रिपोर्ट थी उसको स्क्रूटनाइज किया जाता है और इसी वजह से इस केस को मंडल कमीशन केस के नाम से भी जाना जाता है। इस केस के बारे में हमने काफ़ी चीज़ें पहले डिस्कस कर ली थी जब हमने Article 15 डिस्कस किया था। तो बेसिकली जो मोटा मोटा है आपने ध्यान रखना है कि क्या क्या बातें हेल्ड करती है supremecourt इस केस में। पहली बात तो ये कि एस सी बी सी जो हैं उनका backward classes and more backward classes में सब क्लासिफिकेशन किया जा सकता है। दूसरी बात ये कि जो बैकवर्डनेस है, जैसे कि बालाजी के केस में कहा गया था कि जो कास्ट है वो सोल क्राइटेरिया नहीं हो सकती है बैकवर्डनेस को डिटरमिन करने का, बल्कि हमें अदर क्राइटेरिया को भी देखना चाहिए, जैसे कि पॉवर्टी हो गया, ऑक्यूपेशन वगैरह हो गया। लेकिन इंदिरा साहनी के केस में कहा जाता है कि जो बैकवर्डनेस है उसको डिटरमिन करने का सोल क्राइटेरिया इकोनॉमिक क्राइटेरिया नहीं हो सकता है। यहाँ पर कास्ट सिस्टम को ज्यादा प्रायोरिटी दी गई, कहा गया कि कास्ट सिस्टम को भी कंसीडर किया जाएगा वाइल डिटरमिनिंग कि बैकवर्डनेस है या बैकवर्डनेस नहीं है। अगली चीज ये कही गई कि जो ओबीसी हैं उनको 27% तक का रिजर्वेशन दिया जा सकता है और ओबीसी को जब हम रिजर्वेशन दे रहे हैं तो ओबीसी में से हम क्या करेंगे, क्रीमी लेयर कैंडिडेट को एक्सक्लूड कर देंगे। क्रीमी लेयर कैंडिडेट जो कि वेल प्लेस्ड मेंबर हैं ओबीसी के, उनको हम एक्सक्लूड कर देंगे।
अगली चीज इस केस में बात हेल्ड होती है कि जो रिजर्वेशन किया जा रहा है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में वो 50% जो टोटल वैकेंसी है उससे ज़्यादा एक्सीड नहीं करना चाहिए। 50% तक आप टोटल वैकेंसी का रिजर्व कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं रिजर्व कर सकते हैं। और फिर जो कैरी फॉरवर्ड रूल था उसको यहाँ पर इंदिरा साहनी के केस में भी वैलिड डिक्लेयर कर दिया जाता है और इसीलिए एटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आता है जिसके जरिए Article 16 में एक नया क्लोज, क्लोज 4 भी जोड़ा जाता है। अगली बात इस केस में ये हेल्ड होती है कि जो प्रमोशन होता है उसमें रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता है और इस चीज को नलीफाई करने के लिए ही आता है 77 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, जिसके जरिए Article 16 में एक नया क्लोज, क्लोज 4A ऐड किया जाता है ताकि एससी एंड एसटी कैटेगरी को प्रमोशन में भी रिजर्वेशन दिया जा सके। और आखिरी इंपॉर्टेंट बात इंदिरा साहनी के केस में ये हेल्ड होती है कि हायर कास्ट के जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है उनको 10% रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता है और इसी चीज को नलीफाई करने के लिए आता है आपका 103rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, जिसके तहत Article 16 में छठा क्लोज ऐड किया जाता है ताकि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो है हायर कास्ट के उनको 10% रिजर्वेशन दिया जा सके। अब यहाँ पर Article 16 में क्लोज 4A ऐड किया गया था 77th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा। ये क्लोज ये कहता है कि जो स्टेट है वो in the service of state जो भी पोस्ट वगैरह होती हैं उन पोस्ट पर प्रमोशन में एस सी एस टी को क्या कर सकता है, रिजर्वेशन दे सकता है। यानी कि यहाँ पर प्रमोशन में भी एस सी एस टी को क्या मिल रहा है, रिजर्वेशन मिल रहा है। ध्यान ये देना है कि सिर्फ और सिर्फ एस सी एस टी को मिल रहा है प्रमोशन में रिजर्वेशन, ओबीसी को नहीं मिल रहा है। ऑल राइट, और यहाँ पर प्रमोशन में रिजर्वेशन देते टाइम जो स्टेट है वो ये चीज़ भी कंसीडर करेगी कि जिस पोस्ट पर एस सी एस टी को प्रमोशन में वो रिजर्वेशन दे रही है उस पोस्ट पर एस सी एस टी का एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन नहीं हो रखा है, मतलब जितने number of candidate S C S T category के होने चाहिए वो नहीं है उस पोस्ट पर। तो अब यहाँ पर ये सवाल सामने आने लगा कि अगर मान लो होता ये है कि जैसे कि मान लो आप हो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट और मैं हूँ एससी कैटेगरी की कैंडिडेट, ठीक है, और एक पोस्ट है फॉरेस्ट गार्ड <clears throat> जिसके ऊपर वाली पोस्ट मानी जाती है फॉरेस्ट एसआई की पोस्ट, यानी कि वन दरोगा की पोस्ट। तो यहाँ पर होता यह है कि आप मुझसे पहले बनते हैं फॉरेस्ट गार्ड, मुझसे 2 साल पहले, 2-3 साल पहले आप बनते हैं फॉरेस्ट गार्ड और मैं बाद में बनती हूँ फॉरेस्ट गार्ड। तो इस तरह से फॉरेस्ट गार्ड की जो पोस्ट है उसमें आप मेरे सीनियर हुए हैं, ठीक है।
और जैसा कि मैं एससी कैटेगरी की हूँ तो मुझे प्रमोशन में रिजर्वेशन मिला और इसी वजह से आपसे पहले मैं बन जाती हूँ फॉरेस्ट एसआई, वन दरोगा। तो अब यहाँ पर होता यह है कि जो जूनियर है वो बन के बैठ गई है क्या सीनियर। तो कल के दिन अगर आप भी बनते हैं फॉरेस्ट एसआई, आपको भी मिल जाता है अब आगे चल के प्रमोशन और आप भी बन जाते हैं फॉरेस्ट एसआई। तो अब हम दोनों में सीनियर कौन होगा, ये सवाल सामने आने लगा। तो ऐसी सिचुएशन में सीनियरिटी को डिटरमिन करने के लिए लाया गया कैचअप रूल, जो कि ये कहता था कि जो जनरल कैटेगरी का कैंडिडेट है, यानी कि आप, जैसा कि आप पहले मेरे क्या थे, सीनियर थे, तो आप उस सीनियरिटी को वापस रिगेन कर लेंगे। यानी कि अब जैसे कि हम दोनों फॉरेस्ट एसआई बन गए हैं तो यहाँ पर मैं वापस आपकी जूनियर हो जाऊंगी और आप हो जाएंगे मेरे क्या सीनियर। तो ये कहता था कैचअप रूल कि जो जनरल कैटेगरी का कैंडिडेट है वो अपनी सीनियरिटी को वापस कैचअप कर लेगा। ऑल राइट, तो ये कैचअप रूल लाया गया था Union of India versus Virpal Singh के केस में और subsequently Arijit Singh versus state of Punjab के केस में इसको अपहेल्ड किया गया था। तो ये जो कैचअप रूल है ये काफ़ी सारी कॉम्प्लिकेशन उत्पन्न करने लग रहा था, इसीलिए जो पार्लियामेंट है वो कैचअप रूल को हटाती है और 85th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट इंट्रोड्यूस करके कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी वर्ड इंसर्ट करती है, सब्सटीट्यूट करती है Article 16 के क्लोज 4A में, ताकि जो एस सी एस टी का कैंडिडेट सीनियरिटी को क्या किया है, एज्यूम किया है, उसकी सीनियरिटी बनी ही रहे। यानी कि भले ही जो पहली वाली पोस्ट थी, नीचे वाली जो पोस्ट थी, उसमें आप जनरल कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं आप मेरे सीनियर थे और मैं आपकी जूनियर थी, लेकिन मैं एससी कैटेगरी की हूँ, इसी वजह से मुझे प्रमोशन में रिजर्वेशन मिला है और मैं आपसे ऊंची वाली पोस्ट पर चली गई हूँ। तो कल के दिन अगर आप भी उसी पोस्ट पर आते हैं तो जो आपकी सीनियरिटी है, जनरल कैंडिडेट की जो सीनियरिटी है, वो वापस अब रिगेन नहीं होगी, जैसा कि कैचअप रूल करता था। लेकिन जो मेरी सीनियरिटी है, यानी कि रिजर्व कैटेगरी की जो सीनियरिटी है, वो एज इट इज रहेगी, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैं आपकी अब सीनियर ही रहूंगी। एक बार मैं आपकी सीनियर बन गई तो मैं सीनियर ही रहूंगी। यही कहता है कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी। अब यहां पर आता है हमारे सामने एक case M Nagaraj versus Union of India 2007 का। इस केस में यहाँ पर ये जो अमेंडमेंट लिखे हैं, इन अमेंडमेंट की कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को चैलेंज किया जाता है और जो supremecourt है वो इन अमेंडमेंट की कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को अपहेल्ड कर देती है।
और साथ ही ये बात हेल्ड करती है कि जो रिजर्वेशन से संबंधित प्रोविज़न है वो इनेबलिंग नेचर के हैं, जैसे कि प्रमोशन में रिजर्वेशन जो दिया जा रहा है वो इनेबलिंग नेचर का है। यहाँ पर जो कोर्ट है वो स्टेट को बाउंड नहीं कर सकती है कि प्रमोशन में वो रिजर्वेशन दे ही दे। और साथ ही कोर्ट ये बात ऑब्जर्व करती है कि जो स्टेट है अगर वो क्या कर रही है, रिजर्वेशन दे रही है, तो रिजर्वेशन देने के लिए उसके पास कुछ कंपेलिंग रीजंस होने चाहिए, जैसे कि backwardness, inadequate representation and administrative efficiency. इसके साथ साथ स्टेट को बोला गया कि backwardness and inadequacy of representation of S C S T in the service, इस चीज़ को शो करने के लिए जो स्टेट है वो कलेक्ट करे क्वांटिफिएबल डाटा और वो कंप्लाई करे प्रोविजन जो बताए गए हैं आर्टिकल 335 में। फिर अगला केस आता है जनरल सिंह वर्सेस लक्ष्मी नारायण गुप्ता 2018 का। इस केस में जैसा कि नागराज के केस में जो जजमेंट डिलीवर किया गया था उसको रिविजिट करने की मांग की गई थी, तो उस मांग को रिजेक्ट कर दिया जाता है। ये कह दिया जाता है कि नागराज के केस में जो जजमेंट डिलीवर किया गया था उसको बाय अ लार्जर 7 जज बेंच रिकंसिडर करने की ज़रूरत नहीं है। और इसके बाद यहाँ पर ये बात भी हेल्ड होती है, जैसा कि नागराज के केस में कहा गया था कि बैकवर्डनेस को डिटरमिन करने के लिए ज़रूरी है क्वांटिफिएबल डाटा कलेक्ट करना। इस चीज़ को जर्नैल सिंह के केस में कहा गया कि ये चीज़ इनवैलिड है, it is not required. But ज़रूरी फैक्टर क्या है? ज़रूरी फैक्टर है इनएडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन। अगली चीज़ इस केस में जो इम्पोर्टेंट थी वो ये थी कि जैसा कि जो क्रीमी लेयर वाला जो कॉन्सेप्ट था उसके ज़रिए क्या किया जाता था, रिजर्वेशन के बेनिफिट से ओबीसी कैटेगरी के जो क्रीमी लेयर वाले कैंडिडेट थे उनको एक्सक्लूड कर दिया जाता था। तो यहाँ पर ये चीज़ की गई कि प्रमोशन में जैसा कि एससी एसटी को क्या दिया जा रहा है, रिजर्वेशन दिया जा रहा है, तो वहां पर क्या किया जा सकता है, वहां पर क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट अप्लाई करके ऐसे एससी एसटी को प्रमोशन में रिजर्वेशन देने से एक्सक्लूड किया जा सकता है जो बिलोंग करते हैं क्रीमी लेयर से। तो यहाँ पर ध्यान ये रखना है कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में जो रिजर्वेशन मिलता है वहां पर एससी एसटी के कंटेक्स्ट में क्रीमी लेयर वाला कॉन्सेप्ट अप्लाई नहीं होता है, लेकिन प्रमोशन में जो रिजर्वेशन मिलता है उसमें से क्रीमी लेयर वाले एससी एसटी कैंडिडेट को एक्सक्लूड किया जा सकता है, ये कहा गया था इस केस में। लेकिन ये चीज ध्यान रखनी है कि क्रीमी लेयर वाला जो कॉन्सेप्ट है उसका कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी को डिटरमिन करने में कोई रेलेवेंस नहीं है। ऑलराइट, ये कहा गया था BK Pavitra versus Union of India 2019 के केस में। एंड सब्सिक्वेंटली आता है एक important case Mukesh Kumar versus state of Uttarakhand 2020। इस केस में ये बात हेल्ड होती है कि जो रिजर्वेशन के बारे में यहाँ पर प्रोविजन किए गए हैं ये इनेबलिंग नेचर के हैं, इनको आप as a fundamental right claim नहीं कर सकते हैं कि हमारा ये तो फंडामेंटल राइट है कि हमें रिजर्वेशन मिले। तो यहाँ पर इस केस में ये कहा गया कि प्रमोशन में रिजर्वेशन का एज अ फंडामेंटल राइट आप क्लेम नहीं कर सकते हैं। ये चीज़ टोटली गवर्नमेंट के ऊपर है डिसाइड करना कि रिजर्वेशन किसी पर्टिकुलर अपॉइंटमेंट में दिया जाना चाहिए या नहीं दिया जाना चाहिए, या प्रमोशन में रिजर्वेशन दिया जाना चाहिए या नहीं दिया जाना चाहिए। कोई भी कोर्ट स्टेट गवर्नमेंट को कंपेल नहीं कर सकती है, ऑर्डर नहीं कर सकती है कि जो स्टेट गवर्नमेंट है वो एस सी एस टी को प्रमोशन में रिजर्वेशन दे ही दे। अगला जो क्लोज है क्लोज फोर बी, ये बैकलॉग वैकेंसी के बारे में है, जिससे कि जो बैकलॉग वैकेंसीज हैं यानी कि जो अनफिल्ड वैकेंसीज हैं रिजर्व कैटेगरी की, उनको नेक्स्ट ईयर रेगुलर वैकेंसी से अलग करके फिलअप किया जा सके। तो इस तरह से जो बैकलॉग वैकेंसीज हैं, जो अनफिल्ड रिजर्व वैकेंसीज हैं, उनके ऊपर से 50% रिजर्वेशन की सीलिंग को हटा दिया गया है, क्योंकि उनको अब अगर नेक्स्ट ईयर क्या किया जाता है, फिलअप किया जाता है, तो उनको नेक्स्ट ईयर रेगुलर वैकेंसी के साथ क्लब नहीं किया जाएगा, बल्कि सेपरेटली ही ट्रीट किया जाएगा। तो ये जो क्लोज फोर भी था इसको इंसर्ट किया गया था by the eighty first constitutional amendment act. ध्यान रखना है आपने ये कि कौन सा क्लोज किस अमेंडमेंट के द्वारा इंसर्ट किया गया था, क्योंकि पूछा जाता है। Article 16 का क्लोज 5 सिंपल सी बात ये कहता है कि जो भी रिलीजियस डिनोमिनेशनल इंस्टीट्यूशन वगैरह होते हैं उनके संबंध में अगर कोई ऐसा लॉ वगैरह बना हुआ है कि उन ऑफिस को, उन इंस्टीट्यूशन को कोई पर्टिकुलर रिलीजन वाला पर्सन ही क्या कर सकता है, ज्वाइन कर सकता है, उन संस्थाओं का मेंबर बन सकता है, तो इस तरह के लॉ के ऊपर Article 16 में जो भी हमने बातें पढ़ी वो कोई इफेक्ट नहीं डालेंगी। Article 16 का जो क्लोज 6 है इसमें सिंपल सी ये चीज़ की गई है कि जो स्टेट है वो क्या कर सकती है, पोस्ट और अपॉइंटमेंट में इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो है हायर कास्ट के, जिनको क्लोज 4 में कवर नहीं किया गया है, उनके लिए भी रिजर्वेशन के प्रोविजन बना सकती है, और जो रिजर्वेशन उनको दिया जाएगा वो 10% से ज़्यादा का नहीं होगा। तो यहाँ पर ये चीज़ हम कंक्लूड कर सकते हैं कि जो गवर्नमेंट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस होते हैं वहाँ पर एडमिशन से संबंधित जो रिजर्वेशन होता है वो गवर्न होता है Article 15 clause 4, clause 5, clause 6 से। वहीं जो गवर्नमेंट जॉब में रिजर्वेशन मिलता है वो गवर्न होता है Article 16 में जो क्लोज 4 दिया गया है, clause 4A, clause 4B and clause 6। इसके अलावा पार्लियामेंट एंड स्टेट लेजिस्लेचर में जो रिजर्वेशन मिलता है उसके संबंध में आपका Article 334 है।
तो कुल मिलाकर अगर हम देखें तो इंडिया में 60% तक की सीट हो रही है रिजर्व। किन किन को मिलाकर? S C, S T, O B C and E W S, इन सभी को मिलाकर इंडिया में टोटल सीट में से 60% सीट रिजर्व हो रही हैं। और इसके अलावा जो पी डब्ल्यू डी होते हैं, पर्सन विद डिसेबिलिटी होते हैं, उनके लिए भी 3% सीट रिजर्व करना मैंडेटरी हो चुका है। और इस कंटेक्स्ट में एक केस आया था Rajiv Kumar Gupta versus Union of India का, जिसमें ये कहा गया था कि जो पर्सन विद डिसेबिलिटी हैं उनको प्रमोशन में भी रिजर्वेशन दिया जा सकता है, और जो भी reservation at the time of recruitment and at the time of promotion उनको दिया जाता है वो कम से कम 3% तो होना ही चाहिए। और यही चीज़ रीअफर्म की गई Siddaraju versus state of Karnataka 2020 के केस में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट cases थे जो आपने ध्यान रखना है। यहाँ पर आपका Article 16 होता है खत्म। अगली वीडियो में हम फंडामेंटल राइट के जो आगे के प्रोविजन है वो सारे के सारे निपटाएंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और इसके अलावा अगर आपको पीडीएफ चाहिए Indian Constitution की तो उसको परचेस करने के लिए आप हमारे ईमेल एड्रेस पर मेल कर सकते हैं या फिर हमें Telegram पर मैसेज कर सकते हैं। कहीं पर भी आपका अगर कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर हमें Telegram, Instagram कहीं पर भी पूछ सकते हैं। सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। हमारा Telegram channel है स्टडी गो विद ZEENAT, उसको जरूर ज्वाइन करना। वहां पर हम काफ़ी सारी चीज़ों की अपडेट आप लोगों को देते रहते हैं। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं Constitution के अगले वीडियो में।